हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के बारे में। पहले हमने बहुत सारे टॉपिक्स के कवर किया था ComputerBasics के पार्ट में, जैसे कि सॉफ्टवेयर्स क्या होते हैं, हार्डवेयर्स क्या होते हैं, उनके यूज क्या-क्या होते हैं, ये सारे टॉपिक को कवर किया था। आज हम जानने वाले हैं कि characteristics of computer क्या-क्या होता है, मतलब कंप्यूटर के क्या-क्या विशेषताएं या क्या-क्या फायदा है कंप्यूटर का। और साथ-साथ हम लोग जानेंगे कि Weakness, कमजोरी क्या-क्या है कंप्यूटर की। हमें पता है कि कंप्यूटर एक मशीन है, तो कोई भी मशीन का जो कुछ फायदा होता है और कुछ नुकसान होता है। हर एक इंसान का भी कुछ, आ, अच्छाइयाँ भी होती है, कुछ बुराइयाँ भी होती है। तो उसी तरह जानेंगे कंप्यूटर के कौन-कौन से फायदे हैं और कौन-कौन सा कैरेक्टरिस्टिक है, कौन-कौन सा फीचर्स है जो इंसानों से उसे अलग बनाता है। और साथ-साथ हम लोग ये भी जानेंगे कि कंप-, कंप्यूटर में कौन-कौन सी कमजोरी है। तो चलते हैं, बढ़ते हैं वीडियो की और वीडियो को शुरू करते हैं। तो टॉपिक है characteristics of a computer. तो कंप्यूटर का पहला कैरेक्टरिस्टिक, जो पहला, आ, फीचर है वो है speed. हमें पता है कि कंप्यूटर हमारे से speed में बहुत आगे है। हम जितना फास्ट कैलकुलेशन नहीं कर सकते उतना से भी ज्यादा फास्ट वो कंप्यूटर कर सकता है। तो computer are much faster as compare to human being, मतलब ह्यूमन बीइंग से बहुत ज्यादा फास्ट है। And computer can perform a task in a minute. Computer क्या करता है, कोई भी टास्क एक मिनट में कर सकता है। That may takes a date, uh, it perform manually. मतलब हम लोग अगर करेंगे तो एक दिन, दो दिन, पांच दिन भी लग सकता है, लेकिन वो, वो वही सेम टास्क वो पल भर में कर लेता है, मतलब with in a minute time में कर सकता है। इसीलिए कंप्यूटर का पहला कैरेक्टरिस्टिक्स है कि वो बहुत ज्यादा speed है उसका। उसके दूसरा है high storage capacity. High storage capacity मतलब बहुत ज्यादा, अ, स्टोर कर सकता है, कैपेसिटी उसका बहुत ज्यादा है दूसरी चीजों के मुकाबले। जैसे computer can store a large amount of information in a very small space. छोटे से जगह पे बहुत बड़ा इंफॉर्मेशन रख सकता है। सपोज हम एक बुक लिखे, बुक का सारा इंफॉर्मेशन वो कुछ केबी या कुछ, अ, बाइट्स के, अ, स्टोरेज, अ, स्टोर में रख सकता है। कुछ बाइट्स की जरूरत पड़ेगी और वो एक पूरा बुक रख सकता है। और टुडेज, अ, फ्लैश मेमोरी स्टिक्स, जैसे आजकल जो मेमोरी स्टिक्स आते हैं वो बहुत छोटे होते हैं और एक उंगली के बराबर होता है और वो बहुत ज़्यादा स्टोर कर सकता है, अ, डेटा को, जैसे कि दो सौ छप्पन जीबी डेटा को वो स्टोर कर सकता है। सो इसी तरह कंप्यूटर के पास भी होती है हाई स्टोरेज कैपेसिटी, मतलब बहुत ज़्यादा डेटा को वो स्टोर कर सकता है, उसका मेमोरी पावर बहुत हाई होता है।
तीसरा चीज है accuracy. Computer can perform all the calculation and comparison accurately provided by the hardware does not malfunction. बोल रहा है अब कंप्यूटर कोई भी काम, कोई भी कैलकुलेशन या कोई भी कंपैरिजन करता है तो वो बिल्कुल करेक्ट करेगा जब तक उसका कोई भी हार्डवेयर डिवाइस फॉल्टी ना हो। अगर सारे हार्डवेयर डिवाइस जो कंप्यूटर में है, लगे हुए हैं या फिर कंप्यूटर से कनेक्टेड है, जिसकी जरूरत है पर्टिकुलर कैलकुलेशन में, वो हार्डवेयर डिवाइस अगर प्रॉपरली काम कर रहा है तो कंप्यूटर बिल्कुल करेक्ट रिजल्ट देता है और बहुत फास्ट रिजल्ट देता है। तो ये हो गया accuracy. उसके बाद है रिलायबिलिटी। रिलायबिलिटी मतलब computer has a immune of tiredness, मतलब जैसे इंसान में रिलायबिलिटी मतलब होता है इंसान करते कोई भी काम करते करते थक जाता है, लेकिन कंप्यूटर कभी थकता नहीं है, ये आपको पता होगा। तो computer are immune to tiredness and boredom. Boredom मतलब होता है बोर होने से। हम लोग कोई काम करते करते बोर हो जाते हैं, लेकिन कंप्यूटर कभी बोलता है आपको कि बोर हो गया हूं मैं, ऐसा कभी नहीं होता। सो इसलिए कंप्यूटर बहुत ज़्यादा रिलायबल है क्योंकि वो थकता नहीं है और वो कभी बोर नहीं होता। नेक्स्ट है हमारा जो लास्ट है फीचर कंप्यूटर का, वो है वर्सटैलिटी। ठीक है, versatility means computer can perform repetitive jobs efficiently. मतलब वर्सटैलिटी मतलब एक ही काम को बार-बार भी करने दिया जाए तो वो उसी तरह से करेगा और उसी speed से करेगा और सेम प्रोसेस को यूज करके करेगा जिस तरह वो काम पहले उसने किया था। बट इंसान एक काम को अगर रिपीटेडली दे दिया जाए तो अगली बार उससे गलती होना ही है, बट कंप्यूटर में गलती नहीं होता है। तो यही है versatile nature that, uh, they can work in an area where human brain can fail. ऐसा जगह पे भी काम कर सकता है जहां पे इंसानी दिमाग काम करना बंद कर देता है और कंप्यूटर सोचना शुरू करता है। अब ये सब थे फीचर्स। फीचर्स फिर से मैं एक बार बता देता हूँ आपको। speed, बहुत ज़्यादा speed है। उसके बाद हाई स्टोरेज कैपेसिटी, बहुत ज़्यादा कैपेसिटी है कोई भी डेटा को स्टोर करने का। उसके बाद accuracy, बिल्कुल सही सही जवाब देता है। उसके रिलायबल है, कभी ये थकता नहीं है, कभी बोर नहीं होता। और उसके बाद वर्सटैलिटी, मतलब एक ही काम को बार बार कर देगा तब भी वो उसी इफेक्टिवनेस के थ्रू करेगा, मतलब उसी जितना मेहनत से उसने फर्स्ट बार किया था उतना ही मेहनत से वो सेकेंड बार भी करेगा। तो यह है वर्सटैलिटी। अब कंप्यूटर की कमजोरी क्या है, weakness of computer, weakness क्या क्या है? तो हर चीज में एक वीकनेस होता है, हम लोग के अंदर भी कोई ना कोई कमजोरी होगी। उसी तरह कंप्यूटर में भी तीन ऐसी कमजोरियां हैं जो अभी तक सॉल्व नहीं हुई। तो पहली जो कमजोरी है वो है lack of decision making power, मतलब कंप्यूटर खुद से डिसाइड नहीं कर सकता, computer can't decide on their own. मतलब हम लोग जो इंस्ट्रक्शन देंगे बस उसी पे वो काम करेगा, वो खुद से नहीं डिसाइड कर सकता है कि आ, अगर नेक्स्ट पेज पे जाना है तो नेक्स्ट पेज पे जाके वो चेक करने के लिए, ऐसा खुद से कोई भी डिसीजन कंप्यूटर नहीं ले सकता। ये सबसे बड़ी कमजोरी है। जैसे इंसान डिसीजन ले सकता है, अपने डिसीजन खुद से ले सकता है, उस तरह कंप्यूटर बिल्कुल नहीं है। उसके बाद I Q zero, computer का I Q zero होता है। Computer is a dumb machine. Computer का I Q zero होता है। I Q zero बोलने का मतलब है हम अपना दिमाग या सेंस ऑफ ह्यूमर से यूज करके कोई भी काम को चेंज करके या परफेक्टली कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास दिमाग है। लेकिन कंप्यूटर के पास कोई अपना दिमाग नहीं है। वो जो इंस्ट्रक्शन हमने दिया है उसी पे काम करता है, ना वो डिसीजन ले सकता है और ना वो अपना दिमाग यूज कर सकता है। उसके बाद no heuristics, no heuristics, heuristics means learning from the past experience. मतलब इंसान को बोला जाता है इंसान अपनी गलतियों से ही सीखता है, लेकिन कंप्यूटर कभी गलती करके पुरानी गलती से नहीं सीखता। मतलब एक बार उसने कैलकुलेशन किया, वो फेल हो गया, तो दोबारा वो सेम कैलकुलेशन भी दोगे तो वो फेल ही होगा। वो सीखता नहीं है कि यहाँ पे मैंने गलती किया था, अगली बार मुझे सही करना है। ये वो पास्ट एक्सपीरियंस है, पिछले एक्सपीरियंस है, वो बिल्कुल नहीं सीखता। तो ये तीन जो थे, तीन वीकनेस थे। पहला है lack of decision making power, मतलब कंप्यूटर अपने से सोच के कोई भी डिसीजन नहीं ले सकता। उसका आई क्यू जीरो है, अपना दिमाग कभी इस्तेमाल नहीं करेगा। और तीसरा चीज है no heuristics, no heuristics. So computer के पास जो एक्सपीरियंस होता है, पास्ट एक्सपीरियंस को यूज करके वो कुछ नहीं सीख सकता और पास्ट एक्सपीरियंस का यूज वो कहीं नहीं कर सकता। तो ये थी कंप्यूटर की कमजोरी। तो इस वीडियो में मैंने बताया कंप्यूटर का फीचर्स कौन-कौन सा है, कंप्यूटर का कमजोरी कौन-कौन सा है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में और अगला वीडियो इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा। इससे पिछला वीडियो जो मैंने बनाया था वो था कि फोल्डर कैसे क्रिएट करते हैं, फोल्डर को रीनेम कैसे करते हैं, फोल्डर को डिलीट कैसे करते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैंने लाइव प्रैक्टिकल में दिखाया है कि कैसे काम करते हैं उन फोल्डर्स के साथ। तो उस वीडियो का मैं लिंक आई बटन पे दे दूंगा, आप जाके वहां से देख सकते हैं। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपको theory as well as practical knowledge मिल सके और कंप्यूटर के बारे में और भी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।